Good evening my dear student, आपका आपके यूट्यूब चैनल prism institute में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जैसा कि आपको मालूम है कि कक्षा टेंथ का एक टॉपिक आपने चला रखा था सर्किल वाला, क्या है, वृत्त है। तो वृत्त में मैंने आपको फर्स्ट पार्ट करवा दिया जिसके अंदर वृत्त की जो स्पर्श रेखा है उनकी डिटेल अपने पढ़ी थी। आज उसी के आगे फिर चलते हैं। कल कोई कारणवश लास्ट में जो प्रश्नावली 10.1 अपने हो रही थी उसमें जो लास्ट का जो प्रश्न था, प्रश्न संख्या जो फोर है शायद, वो रह गई थी। तो उसमें देखो ज़्यादा कुछ करवाने लायक है नहीं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ मतलब करना उसके अंदर क्या है। तो पहले जो 10.1 है उसी का जो एक प्रश्न रह गया उसी को आगे चलाएं। तो प्रश्नावली 10.1 है। तो जो देखो जो फोर्थ क्वेश्चन है उसमें वो पूछना क्या चाह रहा है, क्या कहना चाह रहा था, वो ये पूछना चाह रहा है कि आप एक वृत्त बनाएं, वृत्त के बाहर कोई एक रेखा बनाएं। वृत्त के बाहर क्या बनानी है आपको, एक रेखा ड्रॉ करवानी है। रेखा बनाने के बाद उस रेखा के पैरेलल, उस रेखा के समांतर दो अन्य रेखाएं और बनाइए, जिसमें से एक स्पर्श रेखा होनी चाहिए और दूसरी क्या होनी चाहिए, छेदक रेखा होनी चाहिए। बहुत सिंपल है। देखो आपने को क्या बनाना है, किसी भी त्रिज्या का, किसी भी रेडियस का आप क्या बना लो, एक सर्किल बना लो। बना लिया। इस सर्किल के बाहर कहीं आप क्या बना लो, एक रेखा बना लो। रेखा बनाने के बाद इसके केंद्र से, इसके केंद्र से इस रेखा पर लंब बनाओ। इस रेखा पर आप क्या बना लो, लंब बना लो। ये लंब बन के तैयार हो गया। अब लंब बनने के बाद में आपको क्या चाहिए, एक स्पर्श रेखा चाहिए। क्या चाहिए, एक स्पर्श रेखा जो इस रेखा के क्या होनी चाहिए, समांतर रहनी चाहिए। तो अपने को क्या काम करवाना है, यहाँ एक बिंदु, स्पर्श बिंदु आप ले लें और यहाँ 90 डिग्री का एंगल आप बनाते हुए एक रेखा ड्रॉ करवा दें। प्रकार की सहायता से 90 डिग्री का आप कोण बना लें यहाँ, तो आपके पास क्या जाएगी, एक दी गई रेखा के समांतर आपको क्या मिलेगी, एक रेखा मिल जाएगी। अब ये रेखा मिलने के बाद अब आपको क्या करवाना है कि एक रेखा और बनानी है, वो छेदक रेखा होनी चाहिए। तो इस रेखा से थोड़ा सा ऊपर एक रेखा और बना लो। ये वाले भी इस लंब के साथ में क्या होगी, 90 डिग्री का कोण बनाएगी। ये प्रकार की सहायता से बना ले। प्रकार को खोल के एक चाप आपको काटना है, उतनी दूरी को रखते हुए एक चाप उसके ऊपर, एक उसके आगे और दो चाप आपको अन्य काटने। 90 डिग्री कोण बनाना आता है। करना क्या है, एक प्रकार को खोलो, खोल के एक चाप काटो, प्रकार की नोक को यहाँ रखना, एक चाप इधर, 60 हो गया, एक चाप आप यहाँ काटोगे, 120 हो गया। अब इन दोनों का समद्विभाजन करवा दें। प्रकार को यहाँ रखते हुए और एक बार इधर रखते हुए आप एंगल बनाओगे, आपके पास क्या आएगा, 90 डिग्री का कोण आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये आपका जो क्वेश्चन नंबर फोर था, प्रश्नावली 10.1 है, उसका आप देख लेना, बाकी कोई खास प्रश्न नहीं है।
ठीक है, अब रह गए आपके दो प्रमेय, दोनों में से एक प्रमेय इतनी बढ़िया नहीं है, दूसरे वाले जो प्रमेय है वो काफ़ी अच्छी है और आने लायक है। एक प्रमेय मैं आपको समझा देता हूँ, भाषा है जो आपकी बुक में जो दे रखी है वही आप पढ़ लेना। प्रमेय क्या कहता है, देखो प्रमेय जो 10.1 है वो कहना चाहता है कि एक वृत्त है, एक वृत्त बनाए, वृत्त पर जो स्पर्श रेखा होती है, यहाँ क्या होगा, स्पर्श बिंदु होगा। क्या होता है, एक स्पर्श बिंदु होता है। तो ये कहता है कि जो केंद्र है, केंद्र से यदि आप इसको मिलाते हो तो क्या बनती है, त्रिज्या। तो ये कहना चाह रहा है ये जो त्रिज्या है वो इसके साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है। ठीक है, बिल्कुल सही। देखो आप कैसे, आपकी ये जो स्पर्श रेखा है इस पर आप बिंदु बहुत सारे ले सकते हैं आप कहीं पर भी। जैसे मान लो कि मैंने ये सेंटर आपका हो गया, मैंने एक बिंदु क्या लिया, क्यू लिया, एक बिंदु मैंने क्या ले लिया, क्यू ले लिया। अब क्यू पॉइंट लेने के बाद मैंने आर एक पॉइंट इधर भी ले लिया। अब इनको देखो मैं मैच करवा के देखूं, देखो इसके द्वारा ओ को कहाँ मिलाया, पी से, और ओ को कहाँ मिलाया, आर से मिलाया। उस कंडीशन में आप ये देखें कि जो ओ क्यू है वो क्या होगा, ओ पी से ग्रेटर देन होगा। ओ पी से क्या है, लेंथ उसकी ज़्यादा है, लंबाई उसकी ज़्यादा है। वही काम कि जो ओ आर है वो भी क्या होगा, ग्रेटर देन होगा। किससे ग्रेटर देन होगा, अपने ओ पी है उससे क्या होगा, बड़ा आपको मिलेगा। तो कहने का मतलब क्या है कि जो न्यूनतम दूरी होती है, है ना, जो सर्किल में, जो स्पर्श रेखा में या कोई भी रेखा हो, किसी भी रेखा के एक बिंदु से न्यूनतम दूरी क्या होती है, लंबिक दूरी होती है, लंबवत दूरी होती है। लंबवत दूरी मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है, सबसे कम दूरी। तो जब आप परपेंडिकुलर खींचते हो तो ही आपको न्यूनतम दूरी मिलती है। तो जो त्रिज्या होती है वो आपकी स्पर्श बिंदु पर डायरेक्ट मिलती है, वो क्या न्यूनतम दूरी होगी। तो ये वाला कोण हमेशा ही क्या रहेगा आपका, 90 डिग्री रहेगा। और कहीं पर भी आप बिंदु लोगे वो हमेशा ओपी से क्या रहेगी, दूरी हमेशा आपकी ज़्यादा रहेगी। तो दूरी कम होने का मतलब हो गया कि त्रिज्या, त्रिज्या भी आपने बना ली, तो त्रिज्या के द्वारा आपने उस प्रश्न को कर सकते हैं भी। तो इसमें तो देखो आपको क्या स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है, है ना, ये तो एक नॉर्मल सी एक छोटी सी डिटेल आपको बताई है। तो अब और आगे चलते हैं। जो इसकी अपने जो दस पॉइंट जो दो प्रमेय है वो काफ़ी अच्छी है, आसान भी है और बढ़िया भी है। तो दस पॉइंट दो प्रमेय है वो आने लायक है, उसको करके देखते हैं कि उसमें क्या मैटर आपको दिया गया है। तो कुल मिला के ये तो देखो कल हो गया था लगभग, और नहीं भी आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे प्रश्न देखो एग्जाम में पूछते नहीं है, अपने ध्यान के अंदर रहना चाहिए। कल कोई ये हो कि किए ही नहीं है तो ऐसा नहीं हो करेंगे। एक प्रमेय मैं आपको करवाता हूँ, बहुत बढ़िया प्रमेय है। दस पॉइंट जो दो प्रमेय है वो एग्जाम में आने लायक है अभी। तो देखो कर लेते हैं प्रमेय दस पॉइंट दो। ये क्या कहती है प्रमेय? ये प्रमेय ये कहती है कि यदि आपका एक वृत्त है, वृत्त के बाहर कोई बिंदु, उससे आप दो स्पर्श रेखा बनाओ। जैसे मैंने ये दो स्पर्श रेखा बना ली है, ये बिंदु P है, यहाँ मैंने बिंदु क्या लिया A, और इधर मैं क्या ले लेता हूँ, बिंदु B ले लेता हूँ। तो वृत्त के बाहर एक बिंदु स्थित है, उससे वृत्त के ऊपर क्या बनी है, दो स्पर्श रेखाओं को ड्रॉ करवाए हैं, दो स्पर्श रेखाएं मैंने बनाई हैं। अब <clears throat> प्रश्न वाला ये कहता है, प्रमेय क्या कहती है कि आप ये सिद्ध कीजिए कि किसी बाह्य बिंदु से एक वृत्त पर खींची गई दोनों स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है, बराबर। इसका मतलब आपको सिद्ध क्या करवाना है कि एपी और बीपी है, ये आपस में क्या है, बराबर है, इनकी डिस्टेंस क्या रहती है, बराबर रहती है। तो हाँ लिख देता हूँ क्या क्या है। जो एपी तो आपकी क्या होगी, एपी तथा बीपी क्या है भाई, स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखाएं, और इसका केंद्र यहाँ ले लेते हैं ओ। ठीक है, क्या ले लिया, इसका एक केंद्र ले लिया। अब देखो रचना के अंदर आपको क्या काम करवाना है कि जो अपना आ, केंद्र है उसको ए, बी और पी से मिलाएं। अच्छा, सिद्ध करना वो भी मैं पहले लिख देता हूँ कि सिद्ध करना क्या सिद्ध करवाना है कि एपी बराबर क्या आना चाहिए, बीपी आना चाहिए। ये जो स्पर्श रेखा है इनकी लंबाई क्या रहनी चाहिए, बराबर आनी चाहिए, आपको सिद्ध करवाना है। अब रचना कंस्ट्रक्शन अपने क्या काम करवाना है, रचना के अंदर आपको करना क्या है, रचना के अंदर बिंदु ओ को ए से मिलाओ और बिंदु ओ को कहाँ मिलाओ, बी से मिलाओ, और बिंदु ओ को कहाँ मिला दो, बिंदु पी से भी मिला दो। तो रचना में आपने क्या किया कि ओ को ए, बी तथा पी से मिलाया, पी से मिलाया। तो जैसा काम आपने किया है उसी को लिखा है कि बिंदु जो ओ था, इसका जो सेंटर था सर्किल का, उसको ए से, बी से और पी से मिला दिया। मिलाने पर अब देखो हुआ क्या, मेन उद्देश्य आप समझें कि इसके अंदर देखो करना क्या है, आपको एपी और बीपी क्या करवानी है, आपस में बराबर सिद्ध करवानी है। तो इसका एक तरीका है, आप इस फिगर को देखोगे, डायग्राम को आप देखोगे तो आपको ये समझ आ रहा है कि इस चित्र के अंदर, इस आकृति के अंदर दो त्रिभुज आ गए। एक तो त्रिभुज ऊपर वाला कौन सा, एपीओ, और दूसरा कौन सा है, बीपीओ। तो इन दोनों त्रिभुजों को यदि आप सर्वांगसम बना देते हो तो ये त्रिभुज की ऊपर वाले की ये वाली भुजा और नीचे वाले त्रिभुज की ये वाली भुजा भी आपस में क्या रहेगी, बराबर। क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग क्या होते हैं, आपस में बराबर होते हैं। तो आपको ये वाला काम करवाना है। तो ये काम करें कैसे, तो किसी भी त्रिभुज को, दो त्रिभुजों को सर्वांगसम करने का एक ही मैटर है कि आप उनमें तीन चीज़ें बराबर करवा दें। या तो देखो तीनों साइड आनी चाहिए, या दो साइड और एक एंगल बराबर करवा दो, या दो एंगल और एक साइड आप बराबर करवा दो। तीन ही चीज़ें, उससे ये सर्वांगसम हो जाएगा। तो देखो उपपत्ति में क्या लिखें, उपपत्ति के अंदर आपको मालूम रहना चाहिए में साफ पता चल रहा है ये आपकी त्रिज्या होगी और ये आपका क्या होगी, स्पर्श रेखा है। त्रिज्या और स्पर्श रेखा हमेशा कहीं पर भी आप ड्रॉ करवा दें, आपस में परस्पर हमेशा 90 डिग्री का एंगल ही बनाती है। ये भी आपकी त्रिज्या होगी और बीपी आपकी क्या है, स्पर्श रेखा हो गई। तो इन दोनों का आपको ये पता चल गया 90-90 डिग्री के ये दोनों कोण आ गए। ठीक है, तो यही लिखते हैं कि ओ ए तथा ओ बी क्या है, वृत्त की त्रिज्या है। वृत्त की त्रिज्याएं हैं। तो ये जो कोण है, कौन से वाला, एक तो हो गया आपका कौन सा ओ ए पी और एक हो जाएगा ओ बी पी, ये दोनों क्या है, बराबर है, 90 डिग्री के है भाई। ओ ए पी बराबर होगा ओ बी पी। कारण आप क्या लिख सकते हो, 90 डिग्री के कोण है। क्या है, 90 डिग्री के कोण है, 90 डिग्री के समकोण है, इसलिए बराबर है। अब अपने इन दोनों त्रिभुजों को ले लिया जाए तो भाई ले लेते हैं। तो एक साइड तो ले लेते हैं त्रिभुज ए ओ पी तथा दूसरा त्रिभुज क्या ले लेते हैं बी ओ पी में। इन दोनों त्रिभुजों के अंदर क्या मैटर सेम है। पहले तो आपकी जो ओ पी लाइन है, ओ पी रेखा है, वो ऊपर वाले त्रिभुज में भी काम में आ रही है और ओ पी लाइन नीचे वाले त्रिभुज को बनाओगे तो भी आपके काम में आ रही है। तो पहले लाइन के अंदर क्या लिखेंगे कि ओ पी बराबर ओ पी। कारण आपका क्या हो गया कि ये आपकी उभयनिष्ठ भुजा है, ये आपकी क्या आ गई, उभयनिष्ठ भुजा हो गई, कॉमन आपकी साइड आ गई। ये आने के बाद देखो ये ओ ए बराबर क्या है, ओ बी, क्योंकि वृत्त की त्रिज्या है, दोनों ही क्या है, वृत्त की त्रिज्या है। तो लिखेंगे कि ओ ए बराबर क्या है, ओ बी। क्या है भाई, ये बराबर क्यों है, वृत्त की त्रिज्या है, दोनों ही क्या है, वृत्त की त्रिज्या है, तो ये दोनों बराबर है। तीसरा आपने ये कोण नब्बे नब्बे डिग्री के क्या करवाए थे, बराबर, तो इनको मैं लिख लेता हूँ कि एंगल आपका ओ ए पी बराबर है एंगल ओ बी पी के। इसको आप एक नंबर लगा सकते हैं, कहाँ से लिखा है, समीकरण नंबर एक से। अब देखो दो साइड और एक एंगल इक्वल आ गए, दो साइड और एक एंगल इक्वल आते ये कह दिया जाएगा कि दोनों जो त्रिभुज आपने लिए हैं वो क्या है, आपस में सर्वांगसम है भी। तो इसी को मैं लिखता हूँ, देखो कि त्रिभुज आपका ए ओ पी ये सर्वांगसम होगा किसके, त्रिभुज बी ओ पी के। किस नियम के द्वारा, ये होगा अपना साइड एंगल साइड नियम से। दोनों त्रिभुज के आगे एक नंबर और दो नंबर, ये दोनों त्रिभुज क्या हो गए, सर्वांगसम हो गए। अब यदि दोनों त्रिभुज आपके सर्वांगसम आ गए तो उनके संगत भाग भी क्या होंगे, बराबर। तो ये वाली भुजा इसके बराबर, ये वाली कॉमन है ही दोनों की, तो रह गई कौन सी, तीसरी। तो ए पी और बी पी आपस में क्या आ गई, बराबर आ गई। तो बस लिख देंगे कि तो ए पी बराबर क्या होगा, बी पी होगा। ए पी और बी पी बराबर है, इसका मतलब क्या हो गया कि वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाएं हमेशा क्या होती हैं, बराबर लंबाई की होती है, बराबर लेंथ की होती है। बस आपको हिंदी के अंदर सिर्फ ये लाइन और लिखनी है, क्या आता है, वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा क्या होती है? समान लंबाई की होती है रेखा। समान या लिख दे बराबर, है ना, क्या लिख सकते हैं? बराबर होती है। तो ये आपकी होगी कौन सी प्रमेय 10.2। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बढ़िया है, आसान भी है, कुछ नहीं करवाना, आपको एक वृत्त बनाना है। वृत्त के बाहर क्या लेना है? एक बिंदु P को लेना है। वृत्त के बाहरी बिंदु से आप दो स्पर्श रेखाएं बनाइए और केंद्र को इन तीनों पॉइंट से मिला दो। ए से, बी से स्पर्श बिंदु हो गए दो, इन से और एक पी से आप मिलाओ। मिलाते आपके पास दो त्रिभुज आ जाएंगे। दोनों को आप कैसे करवा के सर्वांगसम आप करवाएं। सर्वांगसम करवाने का एक ही मतलब है कि आप उनमें क्या कर दो, तीन चीज़ों को समान करवा दो। जैसे तीन चीज़ें इक्वल आ जाएगी आपके पास ये मैटर बन जाएगा। ठीक है, अब करते हैं अपने, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आगे प्रश्नावली जो 10.2 है उसको किया जाए। ठीक है, कर लिया। अब देखो ये जो प्रमेय की है इस पर एक प्रश्न भी बनता है। देखो दो तरीके हैं, दोनों मैं आपको बता देता हूं कैसे। कि मान लो कि आपका एक सर्किल, एक वृत्त है, वृत्त के बाहर कोई बिंदु है, वहां से आपने क्या खींची है, दो स्पर्श रेखाएं खींची और वहां उनको केंद्र से आपने मिलाया। तो मिलाते ही मान लेते हैं ये आपका ए और बी पॉइंट है। ये 90-90 डिग्री के कोण होते हैं, ये आपको जानकारी के अंदर है। अब होता क्या, देखो जैसे आप ये आकृति को देखोगे तो देखो ओ ए पी बी है ना, ओ वापस ये आपका क्या आएगा, एक क्वाड्रेटियल आएगा, एक आपका चतुर्भुज आएगा। और चतुर्भुज में इसके अंदर जितने भी कोण हैं उन सभी का जो योगफल यदि आप करवाओगे वो क्या रहेगा, 360 डिग्री रहेगा। क्या रहेगा, 360 डिग्री का मान आता है। अब प्रश्न क्या आता है, मान लो ये वाला एंगल दे देगा, ये कह दिया ये यदि कोण 120 डिग्री है तो ये निकालो, तो ये निकल जाएगा आराम से। कैसे <coughs> कि 120 का हो गया ये वाला, ये 90 का, ये भी 90 का, इन तीनों को जोड़ दें और एक सौ सॉरी तीन सौ साठ में से आप घटा दोगे तो आपके पास ये एंगल बचा हुआ आ जाएगा। ठीक है, ये तरीका है। दूसरा तरीका ये भी है कि यदि आपको शॉर्ट में तुरंत जल्दी से निकालना है तो देखो क्या काम करवाना है कि ये वाला जो कोण होता है, ये वाला और इधर वाला कोण, इन दोनों कोणों को बोला जाता है क्या है, संपूरक कोण है। संपूरक कोण का मतलब ये हो गया कि यदि इन दोनों को जोड़ा जाए तो योगफल क्या रहना चाहिए, 180 के बराबर आना चाहिए।
तो अगर तुरंत निकालना आपको तो तुरंत कैसे आएगा कि जो एंगल आपको दे रखा है, चाहे इधर का दे रखा हो चाहे यहाँ का दे रखा है, जो भी दे रखा है, 180 में से आप घटाओगे आपको तुरंत मिल जाएगा। जैसे 120 है, 180 में से आपने क्या घटाया, 120 को घटाया, घटाते ही आपके पास क्या आएगा, 120 आप घटाओगे क्या आएगा, 60 डिग्री। तो तुरंत आप जवाब दे दोगे कि ये वाला जो एंगल है वो क्या आएगा, 60 डिग्री का आएगा। तो देखो दोनों ही तरीके हैं, आप सीधा भी लिख सकते हो, 360 के ये कोण चारों को जोड़ के भी आप उसे करवा सकते हैं। अब चलते हैं प्रश्नावली 10.2 का पहला प्रश्न। तो देखो काफ़ी अच्छा शानदार है, बढ़िया जो आपका चैप्टर है ये वाला है, है ना, काफ़ी आसान है। प्रश्न संख्या देखो ये किताब में दे रखा है कि प्रश्न संख्या 1, 2 और 3, ये तीनों जो प्रश्न है आपके विकल्प वाले हैं। इसका मतलब क्या है, आपको ऑप्शन दे रखे हैं ए बी सी डी, उनमें से आपको टिक द करेक्ट आपको करना है। अब देखो पहला प्रश्न ये कह रहा है, आप सुन ले, प्रश्न नहीं लिखूंगा मैं क्योंकि टाइम ज़्यादा लगता है, समझा दूंगा मैं आपको क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि एक बिंदु Q से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है तथा Q की केंद्र से दूरी 25 सेंटीमीटर वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान प्रश्न है। ये कह रहा है आपका एक वृत्त है, चलो मैं यही बना देता हूँ, ये क्या आपका एक वृत्त है, वृत्त के बाहर कोई बिंदु भी, यहाँ क्या कोई बिंदु Q है, ये एक स्पर्श रेखा क्या बनी है, PQ बनी है। इस स्पर्श रेखा की लंबाई वो कह रहा है कि 24 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब वृत्त का आपको क्या है, एक केंद्र भी होगा। ये कह रहा है कि जो केंद्र है, केंद्र को कहाँ मिलाओ, बिंदु Q से मिलाओ, केंद्र को कहाँ मिलाओ, Q से मिलाओगे तो ये जो डिस्टेंस है वो क्या है, 25 सेंटीमीटर आपको दे रखी है। त्रिज्या निकालो, त्रिज्या मतलब P को कहाँ मिलाओ, O से मिला दो, ये आपको निकालना है। तो 90 डिग्री का कोण यहाँ आ गया, तो ये बन गया आपका समकोण त्रिभुज। और 90 के सामने वाली भुजा क्या होगी, कर्ण, ये आधार हो गया, लंब आपको निकालना है। तो जो जो चीज़ें मैं देखो लिख देता हूँ कि PQ की वैल्यू मालूम है 24 सेंटीमीटर है, OQ आपका क्या है 25 सेंटीमीटर है, OP अपने पास है नहीं निकलेगा। तो समकोण त्रिभुज आगे आपको क्या लगाना पड़ेगा, पाइथागोरस प्रमेय आपको लगानी है। पाइथागोरस प्रमेय लगते ही अपना उत्तर आंसर जो आ जाएगा। तो जो त्रिभुज है उसमें लगाएं कि त्रिभुज कौन सा, OPQ में पाइथागोरस है, किससे, पाइथागोरस से, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है भाई, कर्ण का वर्ग होता है वो हमेशा ही आधार के वर्ग और प्लस में लंब के वर्ग के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो कर्ण इसके अंदर कौन सी भुजा है, OQ, तो क्या लिखा जाएगा, OQ का वर्ग है, आधार हो गया आपका PQ, PQ का वर्ग, लंब हो गया आपका कौन सा, OP, OP का वर्ग। अब जिनकी वैल्यू वो रख दें, अभी OQ है देखो ये लिखा हुआ है 25 है, तो 25 का वर्ग, फिर ये है आपका क्या 24, और कौन सा ओपी का जो वर्ग है वो आपको निकालना, ओपी का वर्ग है वो अपने को निकालना है। तो इसका स्क्वायर खोल दें, क्या आएगा 625, 24 का होता है 576, ओपी का वर्ग। अब देखो ओपी के वर्ग की वैल्यू चाहिए तो 625 तो इधर है ही, 576 को आप यहाँ ले आओ, यहाँ ले आओगे तो ये घटेगा ओपी का वर्ग <coughs> सॉरी घटाओगे, घटाओगे तो क्या आ जाएगा 49 आ जाएगा, ओपी का वर्ग आ गया। अब अपने को चाहिए क्या, स्क्वायर नहीं चाहिए, ओपी चाहिए सिर्फ, तो स्क्वायर हटाओ, स्क्वायर हटाते ही क्या आएगा रूट, तो ओपी बराबर क्या है रूट 49 आ गया। तो ओपी की वैल्यू क्या आ जाएगी, रूट के बाहर निकाल लें आप, 7 उत्तर आ जाएगा। तो आपका जो फर्स्ट प्रश्न है उसमें जो ओपी की लंबाई वो क्या आ गई 7, इसका मतलब आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो क्या हो गया, बिल्कुल करेक्ट आ गया। तो ये वाला प्रश्न था अपना फर्स्ट। <coughs> इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आगे चलते हैं। अब आगे पढ़ते हैं। देखो इसका जो सेकंड प्रश्न है वो जो मैंने आपको पहले मैटर समझाया था उस पर बेस है सारा, उसको भी करते हैं। देखो <clears throat> सेकंड प्रश्न में आपका एक क्वाड्रिलेटरल है, उसमें एक एंगल आपको दे रखा है, दूसरा अपने निकालेंगे। <coughs> दोनों तरीकों से मैं करवा देता हूँ, पहले 360 वाले से करवा दूँ, उसके बाद मैं आपको करवा देता हूँ संपूर्ण कोणों वाली विधि के द्वारा। तो देखो आपका जो सेकंड प्रश्न है वो कह रहा है कि चित्र में एक चित्र बना के दे रखा है, टी बाहर है, पी क्यू एम, मैं सीधा ही बना देता हूँ ना। <coughs> चित्र इस प्रकार का दे रखा है, देखो यहाँ टी पॉइंट है, उससे दो स्पर्श रेखा, एक तो पी और एक क्या है क्यू है, ठीक है। अब इससे केंद्र पर मिलाया गया, ओ इसका क्या आ गया सेंटर आ गया, केंद्र आ गया, <clears throat> केंद्र आ गया। ये कह रहा है इसका ये वाला कौन है, कौन सा एंगल है जो आपका ओ पी क्यू, कौन सा है, सॉरी पी ओ क्यू, ये एंगल आपको दे रखा है भाई। कितने का दे रखा है एंगल, दे रखा है पी ओ क्यू 110 डिग्री, 110 डिग्री आपको दे रखा है, 110 डिग्री। क्या दे रखा है एंगल पी ओ क्यू बराबर 110 डिग्री। तो निकालना कौन सा है एंगल, निकालना है पी टी क्यू, ये एंगल आपको निकालना है ये वाला। तो पहले अपने 360 वाले से मैं करवा देता हूँ, आगे वाला प्रश्न है जो अपने सीधे संपूरक वाले से कर लेंगे, ठीक है। तो देखो करें भी काम क्या करना अपने को, ये जानकारी के अंदर ये वाला कोण 90 का होगा, ये भी 90 का होगा, तो तीन एंगल तो है ही अपने पास। चौथा निकालना 360 में से क्या है, तीनों को जोड़ के सब्ट्रैक्ट करवा देंगे, घटा देंगे, वैल्यू आ जाएगी। तो ये लेते हैं भाई, क्या चतुर्भुज बन गया आपका, नहीं क्वाड्रिलेटरल आ गया। चतुर्भुज कौन सा हो गया ओ पी टी क्यू में, इस चतुर्भुज के अंदर अब इन सभी कोणों को ले लेता हूँ, पहले ये वाला कोण लेता हूँ, ओ पर बना हुआ वो, तो लेते हैं भाई पी ओ क्यू, क्या है? पी ओ क्यू। अब ये पी ले लेता हूं मैं, कौन कौन सा हो जाएगा? O P T, O P T. उसके बाद आप ये वाला ले लो, क्या हो जाएगा? ओ क्यू टी, एंगल आ जाएगा ओ क्यू टी। एक एंगल और रहेगा ये वाला पी टी क्यू, एंगल क्या होगा? P T Q. इन चारों का योग क्या रहेगा? 360 रहेगा। अब जिसकी जानकारी है वो लिख लेते हैं। ये वाला एंगल अपने को दे रखा है 110 का है, ये अपनी जानकारी के अंदर है कि 90 डिग्री का ये होगा, ये 90 का होगा। कारण क्या है? लंबवत होते हैं भाई, पीटी और सॉरी पीटी और ओपी क्या लंबवत हैं, इसी प्रकार OQ और QT आपस में क्या लंबवत हैं। ये वाला कोण PTQ आपको निकालना है, सामने क्या रखा 360, इनको जोड़ोगे देखो ये तो आ गया 0, अठारह एक क्या हो गया 19 और फिर आ गया दो, दो सौ नब्बे एंगल PTQ बराबर क्या आया 360। तो एंगल PTQ की वैल्यू क्या आ जाएगी 360 में से किसको 290 को आप घटा दोगे तो आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, एंगल PTQ का मान आ जाएगा 70 डिग्री, 70 डिग्री। तो ये अपना आंसर आ गया भाई। तो देखो कुछ नहीं करवाए, ये दोनों कोण 90 90 डिग्री के, ये अपने को दे रखा है 110 का है, तीनों को जोड़ा और 360 में से घटा लिया, घटाते ही आपके पास क्या है चौथा जो एंगल है वो आपको मिल जाएगा। अब आगे चलते हैं, इसका जो तीसरा प्रश्न है वो लेते हैं भाई। इसका यदि स्क्रीनशॉट आपको लेना है तो आप ले लीजिए, मिटा रहा हूँ मैं इसको। तो 10.2 का जो प्रश्न नंबर तीसरा है वो करते हैं। अब की बार मैं आपको समपूरक वाली विधि से करवाता हूँ, थोड़ा छोटा रहेगा भाई। हाँ, तो इस बार क्या दे रखा है, इस बार आपको दे रखा है, देखो प्रश्न मैं पढ़ के बता देता हूँ। ये कह रहा है कि यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर PA तथा PB क्या स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 डिग्री पर झुकी हुई हैं तो कोण POA की वैल्यू निकालो। P बार है, A और B यहाँ है और O दे रखा है यहाँ पे। मैं बना के समझा देता हूँ। ये आपका क्या है, वृत्त हो गया। वृत्त पे ऐसे बाहर कोई बिंदु है P है, उससे PA और PB क्या है, दो स्पर्श रेखाएं, क्या है, दो स्पर्श रेखाएं। और ये कह रहा है ये दोनों स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 डिग्री पर झुकी हुई, 80 डिग्री का एंगल ये बन रहा है। अब इसका जो केंद्र O है, O को A और B से आप मिला लो, मिलाओगे तो ये पता चल गया ये 90 90 डिग्री के कोण है। <clears throat> ठीक है, बाकी लिखने की आवश्यकता ही नहीं है। अब ये चाहता है कि आप इसको यहाँ मिलाओ, और ये क्या चाहता है कि ये जो एंगल ऊपर वाला ना, कौन सा, POA, ये एंगल उसको चाहिए। तो एंगल कौन सा चाहिए, POA का मान चाहिए। अपने एक काम करते हैं कि आप ये पूरा एंगल निकाल लो। क्या निकाल लो, ये पूरा एंगल निकाल लो। पूरा एंगल आते ही उसका हाफ करवा देंगे, हाफ करते ही एंगल आपको क्या मिल जाएगा, POA angle आपको मिल जाएगा।
तो अब लेते हैं, देखो ये जो दोनों कोण है आमने सामने के, ये क्या होते हैं, समपूरक। तो इस कोण को क्या पढ़ा जाएगा, ए ओ बी, और इस कोण को क्या पढ़ेंगे, ए पी बी। तो ये लिखेंगे कि एंगल ए ओ बी तथा एंगल ए पी बी क्या है, समपूरक है। क्या है, समपूरक कोण है। ये दोनों क्या है, समपूरक कोण है। तो समपूरक कोण है तो यदि मैं इन दोनों को जोड़ता हूं, यदि मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो मेरे पास मान क्या रहना चाहिए, 180। अब इन दोनों में से एक की वैल्यू दे रखी है, किसकी, ए पी बी की वैल्यू दे रखी है 80। ये 80 तो यहाँ रखा, ए ओ बी मेरे पास है नहीं, आएगा सामने क्या रखा 180। अब ये जो 80 है <clears throat> उसको उधर ला के आप घटाओ, तो देखो घटा लेते हैं, तो ए ओ बी बराबर क्या होगा, 180 माइनस अस्सी, तो ए ओ बी है उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, 100 आ गया। यदि आपसे पूरा एंगल पूछे तो कितना आएगा, 100 डिग्री का। आपसे पूछा है आधा एंगल, ऊपर वाला एंगल पूछ रहे हैं चाहे नीचे वाला पूछें, क्या रहेगी, दोनों एंगल बराबर 50-50 डिग्री के एंगल आपको मिल जाएंगे। तो लिख देते हैं कि एंगल जो आपका कौन सा पी ओ ए है वो हाफ होगा किसका, ए ओ बी का। एंगल जो आपका ए ओ बी है उसका क्या रहेगा, हाफ एंगल रहेगा। तो ए ओ बी आपने निकाल रखा उसका हाफ करवा दे, वन बाई टू करवाना किसका, 100 का, तो कैंसिल आप करवाओगे 50, 50 डिग्री आ गए। एंगल आपका जो पी ओ ए है उसकी वैल्यू क्या आ गई, 50 डिग्री मान आ गए। तो इस प्रकार से ये आपका जो तीसरा प्रश्न है उसको इस प्रकार से आपको करवाना है, ठीक है। तो इसमें देखो कोई ज़्यादा समस्या नहीं रहेगी, आप इसको कैसे भी कर सकते हैं और कोई दिक्कत नहीं आएगी। <clears throat> तो ये हो गए अपने आज के तीन प्रश्न। इसके आगे वाले प्रश्न को नेक्स्ट वीडियो में फिर इंक्लूड कर लिया जाएगा। और यदि आपको कोई दिक्कत आ रही हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। और हमारे जो रही नोट्स वगैरह की कुछ वो है वो आपको मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया हमारे टेलीग्राम का और व्हाट्सएप का, तो वहाँ आप ज्वाइन कर लें टेलीग्राम को, तो आपको नोट्स वगैरह वो सुविधा आपको मिलती रहेगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Okay, thank you.